आप सभी का स्वागत है Maa Ki Rasoi में। तो आज हम बनाने जा रहे हैं मावा बर्फ़ी, जिसे बनाना बहुत ही आसान है और ये बहुत ही कम समय में बन करके तैयार हो जाएगी। तो इसके लिए सबसे पहले हमें एक कटोरी चीनी लेनी है। तो इसको हम मिक्सी के जार में डाल देंगे और इसमें करीब तीन से चार हरी इलायची डालेंगे। और अगर आप लोगों को आज की मेरी रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। इसके बाद मैंने इसमें एक कटोरी नारियल का पाउडर डाला है। नारियल का पाउडर मावा के अनुसार कम या ज़्यादा भी हो सकता है। तो अभी अब इसमें एक ही कटोरी नारियल पाउडर डालेंगे। अगर ज़रूरत लगेगी तो हम बाद में डाल सकते हैं नारियल पाउडर। तो इसका एकदम बारीक पाउडर बना करके तैयार कर लेंगे। पाउडर हमें एकदम बारीक बनाना है, पाउडर मोटा नहीं होना चाहिए। अगर बारीक होगा तभी हमारी रेसिपी अच्छी बनेगी। और इसमें जो मैं मावा इस्तेमाल करने वाली हूँ वो जो घी गरम करते हैं उस मलाई से बनाया है, जिसका वीडियो मैंने अपने चैनल पर डाला हुआ है। मलाई का घी बनाने वाली मलाई से मावा कैसे बनाएं तो आप लोग चैनल पर जाकर देख सकते हैं। तो देखिए पाउडर को हमने बर्तन में निकाल लिया है। तो जिस कटोरी से हमने नारियल पाउडर और चीनी ली है उसी कटोरी से हम एक कटोरी मावा लेंगे और सब चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। तो देखिए अच्छी तरह से हमने मिक्स कर लिया है। तो पेस्ट मेरा थोड़ा गीला है तो इसमें मैं आधा कटोरी नारियल पाउडर और डालूँगी, जिससे कि मुझे जैसे पेस्ट चाहिए वैसे बन करके तैयार हो जाए। तो इस तरह आप नारियल पाउडर पेस्ट के अनुसार कम या ज़्यादा कर सकते हैं। तो अभी अच्छी तरह से देखिए पेस्ट बन गया है हमारा। इसके बाद इस तरह का कोई भी डिब्बा या बर्फ़ी बन जमाने वाली ट्रे लेंगे। इसके अंदर मैंने ना घी लगाया है ना बटर पेपर रखा है। अगर आप लोगों को बटर पेपर लगाना है तो आप लगा सकते हैं। उसके बाद इसको अच्छी तरह से इसके अंदर फैला देंगे। अगर आप लोग इस पर ड्राई फ्रूट्स या चांदी का वर्क लगाना चाहते हैं तो वो भी लगा सकते हैं। तो इसके बाद हम इसको करीब तीस से चालीस मिनट के लिए फ्रिज में रखेंगे, जिससे कि हमारी बर्फ़ी अच्छी तरह से सेट हो जाए। तो देखिए इसको तीस से चालीस मिनट हो गए हैं। इसके बाद हम इसे किनारियों से चारों तरफ से चाकू की मदद से थोड़ा थोड़ा निकाल लेंगे और निकालने के बाद इसको किसी बर्तन में पलट लेंगे। और ये बर्फ़ी बहुत ही स्वादिष्ट बनती है खाने में। किसी को यकीन नहीं होगा कि आपने ये बिना चाशनी और बिना गैस के बना करके तैयार की है। तो आप भी इस करवा चौथ, दीपावली या भाई दूज पर बहुत ही आसानी से बर्फ़ी बना करके तैयार कर सकते हैं। तो देखिए बर्फ़ी हमारी तैयार है। आगे फिर मिलेंगे नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।